हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आज हम बात करने वाले से डिलेटेड और भी शीविटी टू की कट आफ के बारे में देखिए हम पहले देख लेते हैं कि उसके अंदर वैकेंसी कितनी थी और फों कितने फिलप हुए थे तो उसके अंदर वैकेंसी थी 13,487 वैकेंसी थी और इसके लिए जो सीविटी वन में फों बरे गय थे वह बरे गय थे दो लगबग 22 लाग के आस्पास लगबग 22 लाग क्या आसपास आपके फों परे गये थे CBS 2 में जो केंडिडेट गए हैं वो पोस्ट के 15 गुना फेंडिडेट गए हैं और सीविटी वन की कटोफ जैसे कि हमको पता ही यह सब हाई बता रहे हैं तो बहुत हाई कई थी और सीविटी टू के अंदर जो बच्चे क्वालिफाइड होंगे वो पोस्ट के डेड़ गुना 1.5 गुना 1.5 टाइम्स और पोस्ट के लिए जाएंगे लगबग 2230 केंडिडेट का सेलेक्शन होगा हम देखते हैं स्सी के अकोर्डिंग आरारवी जैई सीविटी टू की कटोफ के बारे में तो मैंने यह कुछ डाटा इकट्रा किया है यह है स्सी जूनियर इंजिनिर 2017 की कटोफ टा में होता है तो यह मैं आपको बताता हूं कि यह ससी का पहला पर होता है यह 200 नंबर का होता और इसके अंदर यू और ओबी सी की स्सीप्राइब कि जो कटोफ गई थी वह गए थी 58 पर सेंट 55 50 पर सेंट 50 फोंटी तुट को सेंट 45 पर सेंट 30 यह बगल में इसके नंबर भी लिखे हुए यह थी सिर्फ सिविल की अगर आप बात करें इलेक्ट्रिकल की तो इलेक्ट्रिकल मेकेनिकल की थोड़ी से आई गई थी 68% यूर की गई थी और 66% OBC की 60% ST की 57% ST की और 56% OH की और HH की गई थी 40% तो अगर हम बात करते हैं टायर टू की तो टायर टू में कंबाइंड उन्हों ने लिस्ट दी थी कि किसके कितने नंबर आये हैं तो सिविल इंजिनेरिंग में जो यूर थे उनके 240 लगबग लगबग 500 में से आपको पताएं कि जो पेपर होता है वो 200 टायर फर्स्ट और 300 टायर टू जब जाके 500 बनते हैं आपको पताएं कि यू यूर OBC SC ST ये कैटेग्री हैं और यह गई थी कि पानसों में से 48 परसेंट लगबग लगबग 49 परसेंट 40 ये भी लगबग लगबग 49 परसेंट गई थी और SC की गई थी 44 परसेंट ST की 45 परसेंट और OH की 46 परसेंट और HH की 30 परसेंट इलेक्ट्रिकल की आप देख लीजिए वैसे की यूर की गई थी 60 परसेंट और OBC की गई थी 59 एस सी 53 परसेंट और ST की 53 परसेंट ओएच की 59 परसेंट और HH की ये परसेंट अब हम बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ एससी टायर 2 के बारे में तायर 2 की की जो कट ओफ गई थी 300 में से वह सीविल इंजिनेर की 52 परसेंट ऑबीजी की 44 परसेंट और SC की 49 परसेंट देखिए आप कितना डिफरेंस आया है टायर 1 में जो कट ओफ गई थी यूर के लिए वह अठावन परसेंट गई थी वह टायर 2 में अगर सिंपल लिए हम देखे जाएं तो अठावन से टायर कम होकर 50 42 परसेंट आ गई यानिके लगबग लगबग आप देखे तो 16 परसेंट का डिक्रिमेंट हुआ है वहीं अगर इलेक्ट्रिकल में देखें तो टायर 1 में 68 परसेंट कट अगर दोसों में से और यहां पर देखा जाएं तो टायर 2 में 300 माक्स का जो होता उसके अंदे इलेक्ट्रिकल मेकेनिकल की जो कट ओफ गई थी वह थी 55 परसेंट लगबग पहले पेपर की कट ओफ से कम गई है यह बता यह बताया जारा अब इसमें देखते हैं कि आरारवी जूरे इंजिनर में जो पोस्ट थी वह 341 पोस्ट थी और इसके लिए जो एप्लिकेशन फॉम भरे गए थे वह तस लाग एक तालीस हजार चैसों कुछ भरे गए थे और अबियर केंडिडेट जो देने गए थे वह पांच लाग उनत्तर हजार काई धाइस एकड़ा हजार दहजार लाग तस लाग यह थोड़ा गल्द हो गया में से यहां पर यह नहीं होगा यह पांच लाग उनत्तर हजार 953 बच्चे जो अपियर हुए थे केंड़ेट हुआ ह लगबग लगबग एक पोस्ट पर 16,715 कंड़िडेट थे यानि कि देखो कुम्पेटिशन कितना हाई था और अरवी में तो कुछ भी कुम्पेटिशन नहीं है इसी साबसे पोस्ट में पोस्ट के अकोर्डिंग देखा जा अगर यह 15 गुना बच्चे भी शीवड़े 2 में पास करते हैं अपने पेपर सेकिंड टायर सेकिंड में पास करते हैं जो यह बोलते हैं तो 5,115 कंड़िडेट पास करते हैं अगर 20 गुना लेंगे अपनी पोस्ट का तो 6,820 कंड़िडेट पास करेंगे यानि कि अब यह देख लीजे कि S.S.C.J.E. का जो कॉम्पेटिशन है वह बहुत ज्यादा है आर आर बी जूनियर इंजीनर से अब हम आप देख अब हम देखते हैं आर आर बी जूनियर इंजीनर सीविटी फर्स्ट की गटोफ क्वालिफिकेशन जो मार्क्स तखे गए थे मिनिम्म वह यू आर के लिए 40, OBC के लिए 30, SC के लिए 30 और ST के लि के लिए 45 से 65 और ST के लिए 45 से 55 मार्क्स और ST के लिए गई थी 40 से 50 मार्क्स अब देख लेते हैं CBT 2 की कट-off क्या जाने वाली है सब कह रहे हैं कि 100 जाएगी 200 जाएगी 105 जाएगी यह है वो है तो आप खुछ इंजीनर हैं आपको समझना समझना चाहिए कि दूसरे पेपर क कि कट-off भी अगर 70 75 80 परसेंट तक जाने लग गई तो वैकंसी क्या होगा और वैकंसी कोई कंपनी एसस्टी में तो मैंने आपको बताए कि एसस्टी में तो सिर्फोर सिर्फ तीन से तालिस वैकंसी थी और यहां पे तो हमारी 14,000 वैकंसी है 14,000 के लगबग वैकंसी है तो ह देख लेते हैं कि इसमें कट-off क्या जाने वाली है यू आर ओवी सी सी स्टी हमारी कैटेगरी है जो इलक्तिक और मेकेनिकल की है यह मैं मैं मानता हूं कि हाँ यह थोड़ी हाई जाएगी इसमें हो सकता है कि साट से सतर परसेंट के बीच में और पचपन से पैसेट सब्सक्राइब के जा करें कि लिए इन जाएगी इन से हज्जाएगी यूर के लिए 55-95% के अंदर ये normalize marks भी हो ये रोक्स में इसी इनी 10 percent के अंदर decide हो जाएगा कि रो marks भी और आपके normalize marks भी क्यों normalize marks ये नहीं कि आपके 50 marks बढ़ जाएंगे या आपके 20 percent बढ़ जाएंगे ऐसा तो है नि OBC के लिए 50-60% रखा गया यानि के नंबर में देखें तो 75-90 पर SC के लिए 40-50% रखा गया CBT-2 के लिए एक एकसेप्टिव कटोफ है जान तक मुझे लगता है और ST के लिए 35-45% 52.50 से 67.5 नंबर जो लाएगा वो CBT-2 में टिलर हो जाएगा डोकुमेंट वेरिफिकेशन के लिए चला जाएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा कि दीवी के लिए जो केंडिडेट लिए जाने हैं डोकुमेंट वेरिफिकेशन के लिए वो 2280 लिए लगबद लगबद 20,000 के असपश लिए जाने है जो जो वैकन्सी है जो पोस्ट है जो पोस्ट है उसका लगबद लगबद 1.5 टाइम्स लाग लाग लाग